सोशल मीडिया पर एक बार किसी का नाम उचल जाए उसके बाद उस इनसान को लेकर तरह तरह की अफवाहें वाइरल होने लगती हैं चंद व्यूज के लिए कुछ सोशल मीडिया चानल्स कैसी भी जूठी खबर चला देते हैं सोशल मीडिया पर एक वीडियो कूल हड पीज़ा कफल सहज अरोडा और गुर्प्रीत का भी वाइरल हुआ था हाला कि सहज अरोडा ने बाद में आगे आकर ये कहा था कि ये वाइरल MMS AI जेनरेटिड है और पूरे तरीके से फेक है सहज ने ये दावा भी किया था कि उन्हें एक मेसेज आया था जहां सहज से पैसे मांगे गए थे ये कहे कर कि या तो पैसे दे दो बरना तुम्हारा ये वीडियो वाइरल कर देंगे जब कपल ने पैसे नहीं दिये तो उनकी वीडियो वाइरल कर दी गई वो MMS तो वाइरल हुआ ही जिसे सहज पूरे तरीके सिफ नकली बता रहे है इसके साथ साथ सहज की स्यूसाइट की जूठी खबर भी वाइरल हो रही है जिहां कुछ YouTube चानल्स हैं जो ये खबर चला रहे हैं कि सहज अब इस दुनिया में नहीं रहे उन्होंने खुद की जान ले ली है ऐसी खबरें पढ़ने और देखने के बाद 30 सितंबर को सहज ने अपने Facebook पेज पर सच बताया सहज ने कहा कि ये सब खबरे फेक हैं मेरी पुरानी वीडियोस से स्क्रीन शॉट लेकर मुझे डेड डिकलेर किया जा रहा है सहज ने कहा कि मैं सभी मीडिया वालों से रिक्वेस्ट करता हूँ कि मेरी पुरानी वीडियो का इस्तमाल करके उन्हें एडिट करके इस तरीके की अफवाहें ना फैलाएं सहज ने कहा कि इस एक फेक निउस की वज़ा से मुझे दो दिन से बहुत फोन आ रहे हैं सहज ने पबलिक को लोगों को ऐसी खबरों पर यकीन ना करने को कहा जिहां कूलर पीज़ा के सहज अरोडा पूरे तरीके से ठीक है अगर आप किसी वेबसाइट या किसी और प्लाटफॉर्म पर सहज की निधन की खबर सुनते हैं तो उस पर बिल्कुल भी विश्वास मत कीजिएगा सहज और गुरप्रीत इस वक्त अपने आपको संभाल रहे हैं और अपने बच्चे में अपना पूरा ध्यान लगाने की कोशिशें कर रहे हैं पाइनल काट निउस टेस्क